हमारे सारे कर्मों का हिसाब रखने वाले शनी देव का अतिप्राचीन मंदिर है जबलपुर के गोहलपुर में ये मंदिर लगबग 1500 वर्ष पुराना है और यहां के पुजारी उमा शंकर सोनी जी ने बताया कि वे पिछले 30 सालों से इस अतिप्राचीन सिध शनी मंदिर की पूजा अरचना और यहां पर सेवा कर रहे हैं शनीवार को तो यहां पे जबलपुरवासियों का ताता लग जाता है और सुबह से लेकर रात में 10-11 बजी तक लोग शनीदेव को तेल चढ़ाने आते हैं और सूर्य पुत्र से अपने अच्छे भविश्य की कामना करते हैं सोनी जी का कहना था कि लगबख 1500 वर्ष पूरु बने इस मंदिर को बंद कर दिया गया था और विभिन आक्रमणों के बाद यह मंदिर पूरी तरह से बंद था तो उन्होंने आज से लगबख 30 वर्ष पहले मंदिर को पुनह चालू करने का बीड़ा उठाया और आज वो निरंतर 30 वर्षों से सेवा कर रहे हैं इन शनी देव की सित्तनी मंदिर केवल पूर मत्त दे यह मंदिर अति प्राची गोरवाना सासनकाल का है और लगभख 1500 वर्ष पुराना यह मंदिर है और जो भी भख केवल मात्रदसन करने से ही उनकी मनों कामना है पूजी होती है और भक्तों का ताता सुबे से साम तक सनीवार को पूरे दि मस्मुंम्त की यह मंदिर कम तीस साल से हम इसकी सेवा कर रहे हैं। और यह मंंदर बंद हो गया रहा होसु भगध्वान सनीद्यों की कत्सफा हूई है कि हम लोग इस मंदिर का जियों कुद्रा करने के लिए पहुँनचे और आज सबसे 30 साल से अपनी तक इसकी सिवायत दे रहे हैं और जहांसी भी उनकी करफा होती है बैंता हम इसा तुझा अच्छना करते रहते हैं मैं यहां बिगत 15 साल से आ रहा हूँ और यह मंदर करीब करीब में जो अमलुक की फूर्ण बजाते हैं पंद्रा सु साल पुराना मंदर है और यह मंदर की विशेश हाथ पूरा दिया है कि जो भी सद्धाली में आप शद्धा दूरुक कारते हैं उसकी सुतानों सभी मनुकामना किवल साथ स्रीवकार करने पे पूरी हो जाती है यह इसलिए मंदर में दिगत तीन सालों से आ रहा हूं जो भी मेरी मनुकामना और लोगों की मनुकामना सब पूर रुखे जय संधियों बढ़ा है